हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel ITI classes में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं मैकेनिक मोटर व्हीकल के कुछ इंपॉर्टेंट MCQs की, और ये सभी प्रश्न आपके पिछले कुछ वर्षों में पूछे जा चुके हैं। तो इसी तरह की वीडियोस हम आपको प्रोवाइड करते रहेंगे, तो प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है जिसमें आपका कि किसी ड्रिल में यदि दो फ्लूट हैं तो कटिंग एजेज की संख्या होगी। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है दो, दूसरा ऑप्शन है तीन, तीसरा ऑप्शन है चार और चौथा ऑप्शन है शून्य। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा शून्य। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका कि निम्न में से किसका प्रयोग बिजली की तारों में लगी आग को बुझाने के लिए किया जाता है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है पानी, दूसरा ऑप्शन है मिट्टी या रेत, तीसरा ऑप्शन है सीटीसी फायर एक्सटिंग्विशर और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा सीटीसी फायर एक्सटिंग्विशर। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका, ग्राइंडिंग करते समय निम्न में से किस सुरक्षा युक्ति का प्रयोग करना चाहिए। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है मास्क, दूसरा ऑप्शन है सुरक्षा चश्मे, तीसरा ऑप्शन है धूप के चश्मे, चौथा ऑप्शन है ये सभी। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा सुरक्षा चश्मे। इसके बाद अगला प्रश्न है आपका, कार्बोनेसियस आग से बचाव का साधन निम्न में से कौन सा है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है पानी, दूसरा ऑप्शन है रेत, तीसरा ऑप्शन है मिट्टी, चौथा ऑप्शन है ये सभी। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा ये सभी। बाद अगला प्रश्न है आपका कि निम्न में से डिवाइडर की नोक की कौन सी आकृति सही है। ऑप्शन इसमें आपको दिखाए गए हैं और जो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, सेकंड और थर्ड है उन तीनों में आपको डायग्राम दिखाए गए हैं। तो डायग्राम के अनुसार यदि हम बात करें, चूँकि आपने देखे भी होंगे डिवाइडर, तो ऑप्शन नंबर बी इसमें आपका सही होगा, जिसमें आपकी क्या होती है, एक जो नीडल होती है वो दूसरी वाली से थोड़ी सी बड़ी होती है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। इसके बाद अगला प्रश्न आपका, सॉलिड पंच का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है ब्लैक स्मिथ में, दूसरा ऑप्शन है कारपेंट्री में, तीसरा ऑप्शन है फोर्जिंग में, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा ब्लैक स्मिथ में। इसके बाद प्रश्न नंबर सात है आपका, सामर्थ्य से अधिक लोड पड़ने से की के फेल होने का मुख्य कारण है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है तनन प्रतिबल, दूसरा ऑप्शन है मरोड़ी प्रतिबल, तीसरा ऑप्शन है अपरूपण प्रतिबल, चौथा ऑप्शन है संपीड़न प्रतिबल। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। ऑप्शन नंबर सी इसमें सही है, थोड़ा सा यहाँ पर स्पेलिंग मिस्टेक है, तो इसका जो सही आंसर है अपरूपण प्रतिबल है।
इसके बाद प्रश्न नंबर आठ है आपका, सरफेस गेज एक प्रकार का खालिस्तान टूल है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है चिन्हन टूल, दूसरा ऑप्शन है मापन टूल, तीसरा ऑप्शन है चेकिंग टूल, चौथा ऑप्शन है चिन्हन व चेकिंग टूल। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, चिन्हन व चेकिंग टूल। इसके बाद प्रश्न नंबर नौ है आपका, चित्र में प्रदर्शित 25 से 50 मिलीमीटर माइक्रोमीटर का सेटिंग पाठ्यांक है। इसमें आपको ऑप्शन जो दिए गए हैं वो दिए गए हैं सत्रह पॉइंट अट्ठारह मिलीमीटर, दूसरा ऑप्शन है बयालीस पॉइंट अड़सठ मिलीमीटर, तीसरा ऑप्शन है सत्रह पॉइंट अड़सठ मिलीमीटर और चौथा ऑप्शन है बयालीस पॉइंट अट्ठारह मिलीमीटर। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा बयालीस पॉइंट अड़सठ मिलीमीटर। इसके बाद प्रश्न नंबर दस है आपका, डेटम लाइन का अन्य नाम है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है सेंटर लाइन, दूसरा ऑप्शन है आउटलाइन, तीसरा ऑप्शन है रेफरेंस लाइन, चौथा ऑप्शन है फ्रंट लाइन। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा रेफरेंस लाइन। इसके बाद प्रश्न नंबर ग्यारह है आपका, स्पॉट फेसिंग की जाती है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है ड्रिल होल के मुंह से बर को साफ करने के लिए, दूसरा ऑप्शन है सतह को समतल बनाने के लिए, तीसरा ऑप्शन है ड्रिल किए होल को फाइन फिनिश देने के लिए और चौथा ऑप्शन है पहले से बने सुराख को बड़ा करने के लिए। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा ड्रिल किए होल को फाइन फिनिश देने के लिए। इसके बाद प्रश्न नंबर बारह है आपका, हेक्सा फ्रेम के दोनों सिरों को किस कोण पर मोड़ा जाता है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है नब्बे डिग्री, दूसरा ऑप्शन है पैंतालीस डिग्री, तीसरा ऑप्शन है साठ डिग्री और चौथा ऑप्शन है अस्सी डिग्री। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा नब्बे डिग्री। इसके बाद प्रश्न नंबर तेरह है आपका, अधिकतर चाबियां खालिस्तान की बनाई जाती हैं। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है उच्च कार्बन इस्पात, दूसरा ऑप्शन है मृदु इस्पात, तीसरा ऑप्शन है ढलवा लोहा, चौथा ऑप्शन है पिग आयरन। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी होगा मृदु इस्पात। इसके बाद प्रश्न नंबर चौदह है आपका, चिन्हन मतलब मार्किंग जितना खालिस्तान में होगा जॉब उतना ही अच्छा बनेगा। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है सूक्ष्म, दूसरा ऑप्शन है गहरा, तीसरा ऑप्शन है सतही, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा सतही। के बाद प्रश्न नंबर पंद्रह है आपका, धातु चादर कार्य में स्टील टेप का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है लंबाई मापने के लिए, दूसरा ऑप्शन है चौड़ाई मापने के लिए, तीसरा ऑप्शन है गहराई मापने के लिए और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा लंबाई मापने के लिए।
प्रश्न नंबर 16 है आपका, ट्विस्ट ड्रिल के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है इनके प्रयोग से छिलन आसानी से बाहर आ जाती है। दूसरा ऑप्शन है इनके फ्लोट्स स्पाइरल आकार के होते हैं। तीसरा ऑप्शन है ये हाई स्पीड स्टील के बनाए जाते हैं। और चौथा ऑप्शन है इनके पीछे की सैंक पतली होने के कारण कमज़ोर रहती है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर होगा, इनके पीछे की सैंक पतली होने के कारण कमज़ोर रहती है। प्रश्न नंबर सत्रह है आपका, चित्र में एक फ्लेंज माइक्रोमीटर दर्शाया गया है जिसका प्रयोग खालिस्तान मापन के लिए किया जाता है। ये आपको एक डायग्राम दिया गया है और इसमें आपसे पूछा गया है कि, कि जो फ्लेंज माइक्रोमीटर है तो इसका प्रयोग आप किस चीज़ के मापन के लिए यहाँ पर कर रहे हैं। तो ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं फिन्स की मोटाई, दूसरा ऑप्शन है बेलनाकार जॉब के व्यास, तीसरा ऑप्शन है स्लॉट के आंतरिक साइज और चौथा ऑप्शन है हब की लंबाई। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा फिन्स की मोटाई। प्रश्न नंबर 18 है आपका, ड्रिलिंग करते समय ड्रिल बार बार टूट जाता है, इसका निम्न में से कौन सा कारण नहीं है? ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है कटिंग एजिज की लंबाई असमान है, दूसरा ऑप्शन है स्पिंडल हाउसिंग में ढीला है, तीसरा ऑप्शन है फीड व कटिंग स्पीड अधिक है और चौथा ऑप्शन है कूलिंग का समुचित प्रबंध नहीं है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा, कटिंग एजेज की लंबाई असमान है। इसके बाद प्रश्न नंबर 19 है आपका, निम्न में से कौन सी चादर जंग, तेजाब, क्षार आदि से प्रभावित नहीं होती है? ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है एल्यूमिनियम की चादर, दूसरा ऑप्शन है पीतल की चादर, तीसरा ऑप्शन है तांबे की चादर, चौथा ऑप्शन है स्टेनलेस स्टील की चादर। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा, स्टेनलेस स्टील की चादर। इसके बाद प्रश्न नंबर 20 है आपका, यह बिना हेड का बोल्ट होता है जिसमें नीचे की ओर एक आयताकार स्लॉट बना होता है। दिया गया कथन निम्न में से किस बोल्ट से संबंधित है? ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है रैग बोल्ट, दूसरा ऑप्शन है टी बोल्ट, तीसरा ऑप्शन है कार्टर बोल्ट, चौथा ऑप्शन है लेविस बोल्ट। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, कार्टर बोल्ट। इसके बाद प्रश्न नंबर 21 है आपका, इस्पात की नॉर्मलाइजिंग का उद्देश्य होता है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है उत्पन्न प्रतिबल को दूर करना, दूसरा ऑप्शन है मशीनेबिलिटी में सुधार लाना, तीसरा ऑप्शन है स्टील को सॉफ्ट करना और चौथा ऑप्शन है टफनेस बढ़ाना और ब्रिटलनेस कम करना। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए होगा, उत्पन्न प्रतिबल को दूर करना। इसके बाद प्रश्न नंबर 22 है आपका, प्रकाश उत्सर्जक डायोड तापमान की किस परास पर सही प्रकार से कार्य कर सकता है? ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं 80 डिग्री से 100 डिग्री सेल्सियस, ऑप्शन नंबर बी है आपका 100 डिग्री सेल्सियस से 150 degree Celsius, option number C है आपका 0 डिग्री से 75 डिग्री सेल्सियस तक और चौथा ऑप्शन आपका इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा 0 डिग्री सेल्सियस से 75 डिग्री सेल्सियस। के बाद प्रश्न नंबर तेईस है आपका, एंगल प्लेट में स्लॉट बने होते हैं, उनको बनाने का उद्देश्य होता है। ऑप्शन आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है हुक के द्वारा उठाने के लिए, दूसरा ऑप्शन है प्लेट का भार हल्का करने के लिए, तीसरा ऑप्शन है कार्य को संकेंद्रित करने के लिए और चौथा ऑप्शन है क्लैंपिंग बोल्टों की जगह देने के लिए। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा क्लैंपिंग बोल्टों को जगह देने के लिए। के बाद प्रश्न नंबर चौबीस है आपका, निम्न में से किसका प्रयोग लाइट कंट्रोल स्विचों में किया जाता है? ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है टनल डायोड, दूसरा ऑप्शन है जेनर डायोड, तीसरा ऑप्शन है फोटो डायोड, चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा फोटो डायोड। इसके बाद प्रश्न नंबर 25 है आपका, ट्रांजिस्टर को स्विचिंग युक्ति या खालिस्तान के समान प्रयोग किया जा सकता है। ऑप्शन इसमें आपको दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है फिक्स्ड रजिस्टर, दूसरा ऑप्शन है टर्निंग युक्ति, तीसरा ऑप्शन है रेक्टिफायर, चौथा ऑप्शन है वेरिएबल रजिस्टर। इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा वेरिएबल रजिस्टर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम इतना ही रखते हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे प्रश्न नंबर 26 से। तो तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें।